Hello friends, welcome back to the channel. आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि अगर आप घर पर elaichi का पौधा नहीं रखे हो तो elaichi के पौधे को ज़रूर रखिए। तो मैं आज आपको इसे बीज से उगाने का तरीका बताऊंगी। ये आप जो मेरा पौधा देख रहे हो इसे मैं बीज से उगाई हूँ और ये एक साल से मेरा पौधा अभी अच्छा है। इसमें थोड़ी थोड़ी स्टेम्स इसकी सूखी सूखी लग रही है, ब्राउन हो गई है, लेकिन पौधा बिल्कुल अच्छा है। elaichi के पौधे में जो पत्तियां आती है उसका प्रयोग आप चाय बनाने में कर सकते हो। इससे हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छी रहती है और elaichi के पौधे को रखने से घर का वास्तु अच्छा होता है, घर में माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहे। आपके घर में अगर बहुत से लोग पीड़ित रहते हैं, हमेशा बीमार रहते हैं, आप बहुत परेशान हो गए, एक एक हमेशा लोग बीमार होते रहते हैं, तो अगर आप घर पर elaichi के पौधे को रखते हो तो ये घर से बीमारी को भी दूर रखता है, सभी लोग स्वस्थ रख, रहते हैं, खुश रहते हैं। तो elaichi का पौधा बहुत ही आसान है उगाना दोस्तों। बस इसके लिए परफेक्ट पॉटिंग मिक्सचर होनी चाहिए और परफेक्ट बीज होनी चाहिए, तो पौधा ज़रूर निकलता है। तो आज मैं आपको बेस्ट तरीका बताने जा रही हूँ। तो सबसे पहले जो ये सूखी सूखी इसकी जो पत्तियाँ हो गई है, स्टेम्स हो गई है, इसे कट करके हटा दे रही हूँ। और अगर आपके घर पे ऑलरेडी है तो आपको इसकी केयर भी कैसे करनी है वो भी मैं आज आपको बताने जा रही हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि आप इसके पौधे को कैसे उगा सकते हो। तो इसके लिए आपको चाहिए इस तरह की elaichi नहीं चाहिए। ये जो आप देख रहे हो ना सूखी सूखी टाइप की, इससे कभी भी elaichi का पौधा नहीं निकलता है। elaichi का पौधा बिल्कुल फ्रेश बीज और जिसके बीज थोड़े बड़े बड़े अच्छे हेल्दी लगते हैं, उसी से elaichi का पौधा निकलता है। जैसे कि आप मेरे इन elaichi को देख रहे हो, ये चार elaichi, इसमें बीज अच्छे भरे भरे लग रहे हैं और elaichi भी बिल्कुल स्वस्थ लग रही है, तो इससे पौधा निकल सकता है। ये जो आप elaichi देख रहे हो, ये elaichi में दाने बिल्कुल भरे पड़े हैं और हेल्दी लग रहे हैं, तो इससे पौधा निकलने का बहुत चांसेस है। तो आपको elaichi इसी टाइप की लेनी है, बिल्कुल बड़ी बड़ी। जो मार्केट में एक छोटी कम दाने वाली elaichi आती है उसे कभी भी मत लीजिएगा, उससे पौधा नहीं निकलेगा। तो इस तरीके से देखिए मैं बीजों को निकाल ले रही हूँ। तो इस तरीके से सारे बीजों को निकालना। मैं ये नहीं कहती हूँ कि आप जितने बीज डालोगे उन सभी से पौधे निकलेंगे। आप अगर पंद्रह बीज डालते हो ना तो उसमें से आपका चार या पाँच पौधा ज़रूर निकलेगा, ये मेरी गारंटी है। और जो आप मेरी elaichi के पौधे को देख रहे हो, मेरा एक बार में सात पौधा निकला था। तो इस तरीके से पौधा निकालना बहुत आसान है। तो देखिए बीजों को निकाल करके एलोवेरा जेल का यूज़ करना है, बिल्कुल फ्रेश एलोवेरा जेल का यूज़ करना है। इस तरीके से देखिए कट निकाल लिए हैं और जो ड्राई पार्ट्स होते हैं उसे हटा दिए और बस इसके जेल का हम प्रयोग कर रहे हैं। तो देखिए इन बीजों में ही इस जेल को डाल ले रहे ताकि कोई भी इन्फेक्शन वगैरह ना लगे पौधे बीजों में पौधे को निकलने में। तो ये पौधे को निकलने में बहुत हेल्प करता है, तो एलोवेरा जेल का यूज़ आपको ज़रूर करना है। तो ये देखिए बीज में हम एलोवेरा जेल का यूज़ कर लिए हैं। अब इसके लिए हम पॉटिंग मिक्सचर को तैयार करेंगे। तब तक हम इसे दो घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं। तो चलिए दो घंटे के तक इस बीज को इसमें छोड़ के रख देते हैं। दोस्तों दो घंटे हो गए हैं और इस तरीके से देखिए एलोवेरा जेल फूले फूले टाइप के हो गए, यानी कि ये बीज बिल्कुल तैयार हो गए हैं। जब आप इसे पॉटिंग मिक्सचर करके डालेंगे तो पौधा ज़रूर निकलेगा। तो देखिए सबसे पहले हम एक जार ले लिए हैं और नीचे से छेद कर लिए ताकि एक्स्ट्रा पानी निकल जाए। तो अब इसके लिए पॉटिंग मिक्सचर में हम क्या डाल रहे हैं, मिट्टी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे। तो इसके लिए हम नारियल का भूसा यानी कि कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट, ये दो ही चीज़ का मिक्सचर ले रहे हैं। इन दो चीज़ों से बहुत जल्दी बीज तैयार होते हैं। तो देखिए हम वर्मी कंपोस्ट और यहाँ पे ले लिए हैं कोकोपीट, दोनों को 50-50% लिए हैं, यानी कि 100% हो गया दोनों मिला के। अब ये बिल्कुल अच्छे से रेडी है, इसका पॉटिंग मिक्सचर रेडी है। तो इसको अच्छे से हाथों से अगर गांठ वाट बनी है तो मिला ले रहे हैं मिट्टी को। उसके बाद क्या करेंगे कि जो बीज एलोवेरा जेल से अच्छे से फूल गए, बिल्कुल तैयार हो गए दो घंटे के बाद, उसके बाद इन बीजों को इसमें डाल देंगे। और ये तरीका बिल्कुल बेस्ट तरीका है दोस्तों, मैं आपको रिजल्ट दिखा चुकी हूँ चुकी हूँ। तो देखिए इस तरीके से बीजों को डाल दे रहे और एक एक करके फैला फैला के डालना है, एक साथ नहीं डालना है, यानी कि हर बीजों को अलग अलग करके डालना है, तभी पौधा निकलेगा। तो इसमें से ज़रूर चार से पाँच पौधा निकलेगा। इसके बाद मैं दूसरे पॉट में ट्रांसफ़र कर लूँगी पॉटिंग मिक्सचर को तैयार करके। तो देखिए दोस्तों ये जो elaichi का पौधा आप देख रहे हो, एक बार मेरे सात पौधा निकला था और एक बार अगर एक पौधा निकलता है ना तो नीचे नीचे से न्यू न्यू पौधा निकलते रहता है। तो ये देखिए इसकी पॉटिंग मिक्सचर तैयार हो गई, बीज को डाल दी, ऊपर से थोड़ा सा और पॉटिंग मिक्सचर डाल दी, तो ये अच्छे से सेट हो गया है। उसके बाद क्या करना है कि इसमें पानी डाल देना है। तो पानी आपको कैसे डालना है, डायरेक्ट ऐसे नहीं डाल देना है, हाथों की मदद से छिड़काव करना है या फिर आपके पास स्प्रे बॉटल है तो स्प्रे बॉटल से छिड़काव कीजिए। मेरा स्प्रे बॉटल ख़राब हो गया था इसलिए मैं हाथों की मदद से थोड़ा-थोड़ा ऐसे करके छिड़काव कर दे रही हूँ। और इसे क्या करना है कि छाया जगह में रखना है, कम से कम आपको इसे पंद्रह दिन तक छाया जगह में रखना है। उसके बाद आप देखेंगे कि छोटे-छोटे बेबी प्लांट निकलने लगेंगे। तो तुरंत आपको नहीं ट्रांसप्लांट कर देना है दूसरे पॉट में, थोड़ा उसे स्ट्रांग होने देना है, बड़ा होने देना है। उसके बाद आप दूसरे पॉट में, बड़े पॉट में पॉटिंग मिक्सचर को तैयार करके उसमें ट्रांसप्लांट कर लीजिए। उसके बाद आप धूप में रखिए।
और बीच बीच में अगर कुछ स्टेम सूख जाते हैं, पत्तियां जो ड्राई ड्राई हो जाती है उसे कट करके हटाइए। उसके बाद आपका elaichi का पौधा सालों साल चलता रहेगा। तो इस तरीके से देखिए मैं पानी का छिड़काव कर दी हूँ। अब मैं इसे छाया जगह में रखूँगी कम से कम पंद्रह दिन तक। उसके बाद जब इसमें से प्लांट्स निकलना शुरू हो जाएंगे, कुछ दिन के बाद ट्रांसप्लांट कर दूंगी। तो ये देखिए दोस्तों, ये मेरा elaichi का पौधा है। अभी मैं इसे बहुत ज़्यादा धूप में रखी थी, जिसके कारण थोड़े ड्राई ड्राई लीव्स हो गए। तो कोई दिक्कत नहीं, कट करके हटा दे रही हूँ। और बात करती हूँ कि आप इसमें कौन सा फर्टिलाइज़र दे सकते हो। तो आप इसमें किचन वेस्ट देंगे ना तो वो बेस्ट माना जाता है, क्योंकि मैं इसमें किचन वेस्ट ही देती हूँ। जैसे प्याज के छिलके का पानी या फिर चाय पत्ती, वेस्ट चाय पत्ती, या फिर कोई भी आलू के ड्राई छिलके, आप ये सब इसके मिट्टी में देंगे ना तो पौधा बिल्कुल स्वस्थ रहेगा, सालों साल टिकेगा। क्योंकि आप कोई भी केमिकल फर्टिलाइज़र देंगे तो पौधा जो है कुछ दिन तक तो ठीक रहता है, लेकिन उसका उल्टा रिजल्ट भी दिखा देता है। पौधा धीरे धीरे ख़राब होता जाता है और उसे हमें चेंज करना पड़ता है या फिर हटाना पड़ता है। तो अगर आप किचन वेस्ट देंगे, नेचुरल फर्टिलाइज़र देंगे, तो वो आपके elaichi के पौधे को कभी भी हार्म नहीं करेगा। और हम ये नहीं कहते कि आपको तुरंत elaichi मिलने लगेगा। elaichi जो है दस पंद्रह साल में निकलती है और वो मिट्टी में लगाने से बड़ा सा पेड़ होता है, उसके बाद elaichi उससे मिलना शुरू होती है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। चैनल पे नए आए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे ज़रूर प्रेस कर दीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए।